नमस्कार, welcome you guys once again. BSc part third के लिए यूनिट सेकंड शुरू की थी। आज हमारा इसमें लास्ट लेक्चर है, Carbohydrates का लास्ट लेक्चर। आज हम Carbohydrates को ख़त्म कर देंगे। इसके बाद आपकी ये जो एक यूनिट है Carbohydrates, ये पूरी हो जाएगी। ठीक है, पिछली वीडियो में हमने क्या शुरू किया था, हमने शुरू किए थे, क्या शुरू किए थे हम लोगों ने, पॉलीसेकेराइड शुरू किए थे, जिसमें हमने स्टार्च के बारे में पढ़ लिया था। एक पॉलीसेकेराइड आपका बच रहा है जो कि है कौन सा, सेल्यूलोज। सेल्यूलोज, ठीक है, सेल्यूलोज कहाँ पाया जाता है? सेल्यूलोज ये जो आप पेड़ पौधे देखते हैं ना, पेड़ पौधों की जो छाल होती है उसमें लिग्निन के साथ कौन सा पाया जाता है, सेल्यूलोज पाया जाता है, है ना। तो उसमें सेल्यूलोज होता है। ये भी क्या है, एक नॉन शुगर है, यानी कि मीठे नहीं होते। और ये भी कैसे होते हैं, स्टार्च के जैसे ही होते हैं। इसमें भी ग्लूकोज के मोनोमर होते हैं, यानी कि जो एकलक इकाइयाँ होती हैं, जो मोनोसेकेराइड यूनिट होती है, वो कौन होता है, ग्लूकोज। बस इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है स्टार्च से। स्टार्च में जो ग्लूकोज होता है वो अल्फा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज बनाता है, जबकि इनमें जो ग्लूकोज होता है वो बीटा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज बनाता है। क्या बनाता है, बीटा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज बनाता है। तो हम लिख सकते हैं सेल्यूलोज के बारे में कि इसका भी अणुसूत्र क्या होता है, इसका अणुसूत्र वही जो स्टार्च का है, क्या होगा, C six H ten O five का होल एन होता है। ठीक है, इसका भी अणुसूत्र सेम ही होता है ग्लूकोज, ओ सॉरी स्टार्च की तरह। तो जब ये, क्योंकि ये भी पॉलीसेकेराइड है तो इसका अणुसूत्र भी स्टार्च के जैसा ही होगा। लेकिन स्टार्च से क्या डिफरेंस है कि इस स्टार्च में जो थे उसमें कौन सा बंध था, अल्फा ग्लाइकोसाइडिक बंधन था, जबकि यहाँ पर कौन सा होता है, यहाँ पर यहाँ लिखूं मैं, सेल्यूलोज में, सेल्यूलोज में ग्लूकोज मोनोसेकेराइड की इकाइयाँ उपस्थित होती हैं, इकाइयाँ उपस्थित होती हैं, जो कि, जो कि कौन से, बीटा ग्लाइकोसाइडिक, इनमें कौन सी बॉन्डिंग होती है, बीटा ग्लाइकोसाइडिक होती है। तो बीटा ग्लाइकोसाइडिक बंधन द्वारा जुड़ी होती हैं।
जो स्टार्च है उसमें अल्फा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज पाई जाती है, जबकि सेल्यूलोज में क्या पाई जाती है? बीटा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज पाई जाती है। ठीक है, ये कहाँ पर पाया जाता है, इसका सोर्स क्या है? इसका सोर्स अगर आपको देखना है तो रुई देखनी होगी। रुई क्या होती है? प्योर सेलुलोज होता है। तो इसका जो मेन सोर्स है, वैसे तो बहुत सारी जगह पाया जाता है, लेकिन जो मेन सोर्स है वो क्या कह सकते हैं हम? रुई। तो हम लिख सकते हैं कि इसका मुख्य स्रोत कौन है? रुई यानी कॉटन होती है, क्योंकि कॉटन क्या है? जो कि प्योर को बोलते हैं शुद्ध। शुद्ध क्या है? शुद्ध सेल्यूलोज होती है। रुई में जो रेशे होते हैं वो सेल्यूलोज होते हैं, प्योर सेल्यूलोज, वहाँ से एक्सट्रैक्शन करने की ज़रूरत नहीं है, कोई और मिलावट नहीं होती। क्या होते हैं? शुद्ध सेल्यूलोज होती हैं। इसके अलावा सेल्यूलोज तो और बहुत सारी जगह पाया जाता है। कहाँ पर? लकड़ी में पाया जाता है, पौधों की कोशिका भित्ति में पाया जाता है। इसके अलावा क्या है? और इसके अलावा अगर हम देखें तो सेल्यूलोज कहाँ कहाँ पाया जाता है? पौधों की कोशिका भित्ति में। कहाँ पाया जाता है? पौधों की कोशिका भित्ति में। तथा किसमें पाया जाता है? लकड़ी, जो पेड़ के तने होते हैं, छाल होते हैं, उसमें पाया जाता है। तो लकड़ी में लिग्निन के साथ पाया जाता है। नेचर में ही पाए जाते हैं ये बहुत ज़्यादा। और सेल्यूलोज जो है वो जो हम पत्ते वाली हरी सब्जियां खाते हैं उनको हम उबाल कर क्यों खाते हैं? कच्चा क्यों नहीं खा सकते? जानवर हैं वो उसे कच्चा खाते हैं, जबकि हम उबाल कर खाते हैं। क्यों? क्योंकि उसके अंदर क्या होता है, पत्तियों के अंदर सेल्यूलोज होता है और हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है, पाचन तंत्र है, वो सेल्यूलोज को पचा नहीं सकता। तो हम क्या करते हैं, उसको बॉईल करके खाते हैं ताकि जो सेल्यूलोज है वो नष्ट हो जाए। लेकिन पेड़ पौधे वो जबकि जानवर जो है उनका डाइजेस्टिव सिस्टम स्ट्रांग होता है, वो सेल्यूलोज का पाचन कर सकते हैं, इसलिए वो कच्ची पत्तियों को भी चबा जाते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। ये भी कैसा होता है? ये एक सफ़ेद ठोस होता है। अगर देखा जाए तो ये कैसा होता है? यह श्वेत ठोस होता है। कैसा है? श्वेत ठोस है। रुई में देखा होगा ना, रेशे कैसे होते हैं, व्हाइट कलर के ही तो होते हैं। <coughs> क्या ये पानी में घुल सकता है? अगर आप रुई को पानी में घोलोगे तो क्या वो घुल जाती है? नहीं ना। तो इसका मतलब यह पानी में क्या होता है, पानी में घुलनशील नहीं होती। तो यह पानी में घुलनशील नहीं होते। और बाकी की जो शुगर्स थी मोनोसेकेराइड, डाइसेकेराइड, वो पानी में घुल जाती हैं क्योंकि वो शुगर्स थी, है ना, और वो स्वाद में मीठी होती हैं, जबकि ये पानी में नहीं घुलता। पानी में अगर हम रुई को घोलेंगे तो क्या वो घुल जाएगी? नहीं। लेकिन अगर हम इसे कॉपर हाइड्रोक्साइड के विलयन में घोलें तो घुल जाता है। तो यह पानी में घुलनशील नहीं होते, लेकिन लेकिन कॉपर हाइड्रोक्साइड के विलयन में घुल जाते हैं, विलयन में घुल जाते हैं। ठीक है, इसके विलयन में घुल जाते हैं लेकिन पानी में घुलनशील नहीं होते हैं ये। चलो भाई, अच्छी बात है। अगर इनका अणुभार देखा जाए तो स्टार्च की तरह, क्योंकि ये भी पॉलीसेकेराइड है, तो इनका भी जो अणुभार है बहुत उच्च होता है। नॉर्मली देखा जाता है कि बीस हज़ार से पचास हज़ार तक होता है। ठीक है, इनका अणुभार देखा जाए तो क्या होता है, इनका अणुभार लिख सकते हैं सामान्यतः कितना होता है, बीस हज़ार से पचास हज़ार तक होता है, जिनमें कौन होता है, ग्लूकोज की, जिनमें कौन उपस्थित होगा, ग्लूकोज ही तो होगा। तो जिसमें ग्लूकोज की कम से कम कितनी होती है, नीचे लिख देती हूँ, पाँच हज़ार से दस हज़ार तक इकाइयाँ उपस्थित होती हैं, इकाइयाँ उपस्थित होती हैं। ठीक है, नोट कीजिए जल्दी से, आगे चलते हैं फिर। ठीक है, आगे देखते हैं। सेल्यूलोज के जल अपघटन नहीं कराते, यहाँ पर हम इसका एसीटो अपघटन कराते हैं, यानी एसिटाइल ग्रुप से अपघटन कराते हैं। तो सेल्यूलोज के एसीटो अपघटन पर क्या प्राप्त होता है, सेलोबायोस ऑक्टा एसीटेट, सेलोबायोस ऑक्टा एसीटेट प्राप्त होता है। अर्थात अर्थात ऐसा लिखें, जिससे प्रदर्शित होता है कि, जिससे प्रदर्शित होता है कि सेल्यूलोज में सेल्यूलोज में कौन सी? सेलो, सेलोबायोज इकाइयां उपस्थित होती हैं। एक पॉलीसेकेराइड है सेल्यूलोज जिसमें बहुत सारी मोनोमर इकाइयां होंगी, तो जब इसका एसिटो अपघटन किया जाता है तो हमको क्या मिलता है? सेलोबायोज मिलता है। सेलोबायोज एक अलग तरह की शर्करा है, वो मिलती है। इसका मतलब इससे प्रदर्शित होता है कि सेल्यूलोज की जो संरचना है उसमें ऑलरेडी क्या प्रेजेंट होता है? सेलोबायोज प्रेजेंट होता है। यानी कि सेलोबायोज भी क्या होता है? सेलोबायोज न ग्लूकोज की पायरानोज संरचना को प्रदर्शित करता है। कौन सी? पायरानोज संरचना। पायरानोज संरचना क्या होती है? सिक्स सदस्य वाली रिंग जो होती है उसको पायरानोज बोलते हैं। तो इसका मतलब कि सेलोबायोज के सॉरी सेल्यूलोज के अंदर सेलुबायो सेलोबायोज का बनना ये प्रदर्शित करता है कि सेलुलोज के अंदर ग्लूकोज की जो है पायरानोज संरचना होती है और वो कौन से बंध से जुड़ी हुई है? बीटा ग्लाइकोसाइडिक बंध से जुड़ी हुई है। तो ये प्रदर्शित होता है। नेक्स्ट देखते हैं हम इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो अगला देखेंगे हम सेल्यूलोज का हावर्थ, सेल्यूलोज की हावर्थ संरचना। हावर्थ संरचना भी देख लेते हैं सेल्यूलोज की कैसी होती है। तो सेल्यूलोज की जो हावर्थ संरचना है वो इस तरह से होती है। तो इस तरह से प्रदर्शित कर सकते हैं। बीटा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है, इसका मतलब जो ग्लूकोज होगा वो कौन सा होगा? बीटा होगा। स्टार्च में कौन सा था? अल्फा था। तो अल्फा में क्या होता है, अगर ये C H two O H group है तो अल्फा में ओ एच नीचे होता है और बीटा में ओ एच कहाँ होगा? ऊपर होगा। इसका मतलब ऐसी संरचना होगी H O H O H H H O H, बाकी का सेम। ठीक है, दूसरा हम ग्लूकोज जो बनाए वो उल्टा बना दें, इसी को हम क्या कर दें, ये जो ग्लूकोज बनाया हुआ है बीटा ग्लूकोज, इसको हम क्या कर दें, उल्टा कर दें, यानी ऑक्सीजन को नीचे ले आए, पलट दें इसे, तो क्या बनेगा देखते हैं। ऐसा हो जाएगा, ये ऑक्सीजन यहाँ आ जाएगा, ठीक है भाई आ गया। अब यहाँ पर देखें तो क्या होगा, ये अल्फा कार्बन पर OH अप था तो यहाँ पर OH कहाँ जाएगा, OH बिलो आ जाएगा, H कहाँ जाएगा, अप आ जाएगा। है ये भी बीटा ग्लूकोज, ये भी कौन सा है, बीटा है, ये भी बीटा है, लेकिन बीटा को क्या कर दिया है, उल्टा कर दिया है। ये वाला जो ग्लूकोज है बीटा है, इसको हमने क्या कर दिया, घुमा दिया है, रिंग को पकड़ के यहाँ से घुमा दिया है, पलट दिया है। तो जो नीचे ऊपर वाले ग्रुप होंगे वो नीचे आ जाएंगे और नीचे वाले ग्रुप कहाँ चले जाएंगे, ऊपर। तो वही करना हमको। दूसरे वाले कार्बन पर ओ एच अप आ जाएगा, एच नीचे आ जाएगा। तीसरे वाले कार्बन पर ओ एच जो ऊपर था अब नीचे आ जाएगा और नीचे वाला ऊपर चला जाएगा। तो नीचे वाला कहाँ चला जाएगा, ऊपर, ऊपर वाला कहाँ जाएगा, नीचे। ठीक है, तो क्या होगा यहाँ पर, ये भी बीटा है, ये भी बीटा है, तो यहाँ से ओ एच हट जाएगा और ये जुड़ जाएगा, है ना। तो मैं इसको ऐसे दिखा दूं इस तरह से। यहाँ पर कौन सी लिंकेज होगी, बीटा, वो भी कौन सी, वन, और ये चौथी पोजीशन है, तो बीटा वन फोर ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज होती है इसमें। कौन सी, beta one four glycosidic linkage होती है। ठीक है, अब ये जो ऑक्सीजन है ऐसा ही दूसरा मॉलिक्यूल होगा, है ना। यहाँ पर आप सीधा बना दो एक बार ग्लूकोज, बीटा बनाया ना, तो ओ एच ऊपर, एच नीचे, यहाँ पर C H two O H, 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 O H, O H, H, यहाँ पर एच और नीचे ओ एच। ये भी क्या है, बीटा है लेकिन सीधा है। तो अब इसके बीच में ग्लाइकोसाइडिक बंध बनेगा, है ना, तो इन दोनों के बीच में बनेगा। तो इस तरह से इसमें कौन सी वन और फोर पोजीशन के बीच में, ये भी क्या है, बीटा ग्लाइकोसाइडिक लिंकेज है वन फोर। ठीक है, ऐसे ये ऑक्सीजन भी आगे जुड़ा होगा, है ना, तो ऐसे एन इकाइयाँ जुड़ी हुई होंगी आगे। जैसे ये ऑक्सीजन है ये भी आगे किसी से जुड़ा होगा, तो यहाँ पर क्या होंगी, एन इकाइयाँ इधर और इधर दोनों तरफ जुड़ी हुई होंगी। या यूँ कह लें कि इधर से तो शुरुआत हुई है, ये तो शुरू हुआ है, अब इधर से चेन आगे बढ़ती चली जाएगी। इस तरह से सेल्यूलोज की हावर्ड संरचना जो है उसको प्रदर्शित किया जाता है। सेल्यूलोज की हावर्ड संरचना को प्रदर्शित किया जाता है, जिसमें से ये यहाँ से यहाँ तक का पार्ट, ये जो पार्ट है ये क्या है, ये सेलोबायोज है, सेलोबायोज है। क्या है ये जो पार्ट है, ये दोनों जो लिंकेज बनी हुई है ये क्या बना रहे हैं, ये सेलोबायोज के मॉलिक्यूल हैं। किसके, सेलोबायोज के। इसका मतलब जो सेलुलोज की संरचना होती है उसमें सेलोबायोज उपस्थित होती है, तभी तो हमको एसिटो अपघटन पर कौन मिला, सेलोबायोज ऑक्टा एसीटेट प्राप्त होता है। यानी कि जितने भी OH ग्रुप होंगे ये सब किससे प्रतिस्थापित हो जाएंगे, एसीटेट ग्रुप से प्रतिस्थापित हो जाएंगे। तो इसमें सेलोबायोज होती है उपस्थित, इसीलिए हमको इसके एसिड अपघटन पर कौन मिलता है, सेलोबायोज प्राप्त होता है। तो ये है सेल्यूलोज की संरचना। आगे क्या होगा, आगे ऐसी लिंकेज बढ़ती जाएगी बढ़ती जाएगी और एन नंबर ऑफ मॉलिक्यूल्स आगे जुड़ते जाएंगे, क्योंकि पॉलीमर है तो जुड़ते ही जाएंगे मॉलिक्यूल्स। ठीक है, तो इस तरह से संरचना होती है सेल्यूलोज की। नोट कीजिए जल्दी से।
ठीक है, तो आपके जो Carbohydrates हैं वो इसके साथ होते हैं फिनिश। ठीक है, एक छोटा सा पार्ट और करा देते हैं जो वैसे तो आपकी अगली यूनिट में आने वाला है, जो आपकी लास्ट यूनिट है अमीनो एसिड्स और न्यूक्लिक एसिड्स की, उसमें आने वाला है। न्यूक्लिक एसिड में कौन होते हैं? डीएनए आरएनए होते हैं ना। और डीएनए आरएनए किससे बनते हैं? वो भी कार्बोहाइड्रेट से बनते हैं। उनके अंदर भी क्या होती है? शर्कराएं होती हैं। कार्बोहाइड्रेट से बनते हैं मतलब उनके अंदर भी क्या उपस्थित होती हैं? शर्कराएं उपस्थित होती हैं। तो जो कौन सी शर्करा होती है, जैसे आरएनए है तो आरएनए में कौन सी होती है? राइबो न्यूक्लिक अम्ल यानी कि ribose शर्करा होती है। डीएनए का क्या नाम है? deoxy ribo, तो उसमें कौन सी शर्करा होती है? deoxy ribo शर्करा होती है। हालांकि डिटेल में तो हम वहां पढ़ेंगे, लेकिन Carbohydrates में ही आते हैं वो, क्योंकि वो भी शर्करा ही हैं, तो हम उसको एक छोटा सा इंट्रोडक्शन देख लेते हैं। ठीक है, डिटेल में तो हम उस चैप्टर के अगली यूनिट जो होगी तुम्हारी उसमें पढ़ेंगे, लास्ट यूनिट जो है। सबसे पहले हम देखेंगे ribose, कौन सी सर, कौन सी शुगर? ribose. Ribose की संरचना देखेंगे हम कि ribose शुगर, ये भी तो शुगर ही होती है, शर्करा ही होती है, उसी से तो डीएनए आरएनए बनते हैं। तो ये कैसी होती है? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट, यहाँ लिखेंगे ये बहुत इंपॉर्टेंट यानी अति महत्वपूर्ण, अति महत्वपूर्ण क्या है? Ribose शुगर मैंने पढ़ा रखी है, आपको याद हो तो, कि जो मैंने ट्री बनवाया था Carbohydrates का ट्री, उसमें सबसे पहले कौन था? ग्लिसरल्डिहाइड, फिर इरिथ्रो, फिर थ्रियो, उसके बाद जाइलो, रास्कल थे ना, उसमें ribose और अरेबिनोज, जाइलोज, लैक्टोज ये थे ना, याद हो तो। तो उसमें कौन सा सबसे पहले कौन सा था? Ribose. इसका मतलब इसमें कितने कार्बन होंगे? इरिथ्रो में कितने थे? चार, तो ribose में एक बढ़ जाता है, तो ribose में कितने होंगे? पांच। इसका मतलब ये क्या है? ये एक अति महत्वपूर्ण एल्डो पेंटोज है। क्या है? एल्डोपेंटोज। क्योंकि जो शुगर ट्री बनवाया था उसमें सभी में कौन सा फंक्शनल ग्रुप था, कौन सा क्रियात्मक समूह था? एल्डिहाइडिक समूह था ना, इसी। और कितने कार्बन है? पांच, तो पांच कार्बन है इसलिए पेंटोज, और उसमें समूह कौन सा है? एल्डिहाइडिक, इसलिए क्या है इसमें कौन सा समूह होता है? एल्डोपेंटोज, यानी एल्डिहाइडिक पांच कार्बन होते हैं और एल्डिहाइडिक ग्रुप उपस्थित होता है, इसीलिए इसको क्या बोला जाता है? एल्डोपेंटोज। तो ये क्या है? एक अति महत्वपूर्ण एल्डोपेंटोज है जो कि किसमें पाया जाता है? जो कि आरएनए यानी कि ribose न्यूक्लिक एसिड में पाया जाता है। ribose न्यूक्लिक एसिड में पाया जाता है। जो हम न्यूक्लिक एसिड वाली जो लास्ट यूनिट उसमें पढ़ेंगे, तब पढ़ेंगे आरएनए, डीएनए, तो यही चीज़ पढ़ेंगे इनके स्ट्रक्चर। तो यहाँ पर ही पढ़ लेते हैं क्योंकि है तो शर्करा ही, तो carbohydrates में ही पढ़ लेते हैं। इसका अगर हमें बनाना है, संश्लेषण है, तो हम देखेंगे कि डी इरिथ्रोज किससे बनाते हैं, डी इरिथ्रोज। इरिथ्रोज में कितने कार्बन होते हैं, चार। तो चार कार्बन में एक कार्बन बढ़ाना हो तो हम कौन सा संश्लेषण करते हैं, किलियानी संश्लेषण। याद है ना, करवाया था आप लोगों को इंटर कन्वर्जेंस में। तो डी इरिथ्रोज से या या डी इरिथ्रोज के किसके द्वारा, किलियानी संश्लेषण द्वारा, संश्लेषण द्वारा कौन प्राप्त होता है, ribose तथा अरेबिनोज का मिश्रण प्राप्त होता है। मैं मिश्रण क्यों लिखा रही हूँ, ये आप किलियानी संश्लेषण में जाकर देखिएगा, करवाया है किलियानी संश्लेषण। तो जब एक कार्बन बढ़ता है तो उस कार्बन पर OH लेफ्ट भी जा सकता है और राइट भी जा सकता है, इसलिए ribose और अरेबिनोज का क्या प्राप्त होता है, हमको मिश्रण प्राप्त होता है। ठीक है, ribose में कौन सा अम्ल कह सकते हैं कि ribose की संरचना कुछ इस प्रकार की होगी। एक होगा सी एच ओ ग्रुप, ठीक है, तीन कार्बन होंगे, C H two O H, एक दो तीन चार पाँच कार्बन हो गए, O H O H O H H H H. ये क्या है हमारा, ribose की ओपन चेन है। ठीक है, क्या है, ओपन चेन है। लेकिन जैसे हमारा ग्लूकोज ओपन चेन में नहीं रहता, हमने देखा था ना ग्लूकोज जो है वो ओपन चेन में नहीं रहता, वो किस में पाया जाता है, क्लोज चेन में पाया जाता है। उसी तरह से ribose भी ओपन चेन में नहीं रहता, ये भी किस में पाया जाता है, क्लोज चेन में पाया जाता है। तो ये क्या होती है, चक्रीय हेमी एसिटल संरचना में ही रहता है। तो हम यहाँ लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं कि ग्लूकोज की भांति ribose भी खुली श्रृंखला में कम रहता है, अतः अतः इसकी भी क्या होती है, अतः इसकी भी चक्रीय, जिसे बोलते हैं हम हेमी एसिटल संरचना होती है। यानी कि ग्लूकोज की तरह ये भी क्या बनाएगा, हेमी एसिटल संरचना। कैसे बनेगी भाई, यहाँ पर ऑक्सीजन के पास लोन पेयर है, यहाँ पर सी डबल बॉन्ड ओ है, ये डेल्टा नेगेटिव होता है, ये डेल्टा पॉजिटिव होता है, तो ये लोन पेयर जाकर यहाँ अटैक कर देंगे और ये ओ माइनस हो जाएगा, यहाँ से H plus लेकर ये क्या बना लेगा, ओ एच बना लेगा, यानी कुछ ऐसा बना लेगा, ये बन जाएगा ओ एच एच।
इसके साथ तो ये जुड़ गया, यहाँ पर रहेगा ऑक्सीजन, नीचे कौन रहेगा? C H two O H, इधर H H H O H और ओ एच, ठीक है। एक यहाँ पर ये कौन सी फॉर्म होगी? C H two O H, O H ring के अंदर है तो ये अल्फा फॉर्म होगी, कौन सी होगी? अल्फा। और एक इसकी क्या बनेगी? बीटा फॉर्म बनेगी, जिसमें ओ एच रिंग के कहाँ होगा? बाहर होगा। C H two O H, O H, O H, H H, तो एक इसकी बीटा फॉर्म होगी, एक इसकी क्या होगी? अल्फा फॉर्म। तो इसमें भी दो रिंग बनेगी, अल्फा और बीटा, ठीक है, अल्फा और बीटा। इसका मतलब यहाँ पर कितने मेंबर वाली रिंग बन रही है, समझ में आई? कितने सदस्य वाली रिंग बन रही है? एक, दो, तीन, चार और ये पांच, पांच सदस्यों वाली रिंग बन रही है। और पांच सदस्यों वाली रिंग को क्या बोलते हैं हम? फ्यूरानोज। तो इसका मतलब ये कौन सी होगी? अल्फा डी फ्यूरानोज स्ट्रक्चर है, है ना। और ये कौन सा होगा? बीटा डी फ्यूरानोज संरचना यानी स्ट्रक्चर। ये अल्फा डी फ्यूरानोज हो जाएगी, ये बीटा डी फ्यूरानोज हो जाएगी। कौन सी सदस्य वाली रिंग बन रही है? पांच सदस्य वाली। तो मैं ये ऊपर से मिटा दूं, ठीक है, यहां से हटा दूं तो इसको मैं अच्छे से बनाऊं तो ऐसे बना सकती हूं ना, ठीक है। यहाँ पर अब लगा दो आप, जैसे आप लगाते आए थे ग्रुप, है ना, कैसे लगाते आए थे? लेफ्ट वाली चीज ऊपर, राइट वाली चीज नीचे, है ना। ये लेफ्ट में है तो ये ऊपर आएगा, राइट वाला नीचे, लेफ्ट वाला अप, राइट वाला down, left up, right down, और लेफ्ट में एच अप होगा और सी एच टू एच क्या होगा? डाउन। ये कौन सी फॉर्म है? अल्फा फॉर्म है। और बीटा फॉर्म में ओ एच कहाँ होता है? अप होगा, बाकी तो सेम टू सेम ऐसी ही होगी। C H two O H, H, यहाँ पर ओ एच और ओ एच, ये कौन सी है? बीटा, ठीक है। ये अल्फा पायरानोज फॉर्म है, ये बीटा फॉर्म है, लेकिन आरएनए में दोनों नहीं पाई जाती है ना, दोनों तो नहीं हो सकती आरएनए के अंदर, अल्फा और बीटा दोनों ना, लेकिन आरएनए के अंदर कौन सी होती है? अल्फा डी राइबोफ्यूरानोज। कौन सी होती है? राइबोफ्यूरानोज संरचना पाई जाती है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर इनके नाम दे देते हैं। ये अल्फा डी किससे बनी है? ribose से बनी है, तो राइबो फ्यूरानोज, और ये क्या हो जाएगा? बीटा डी राइबोफ्यूरानोज। तो इस तरह से ये ribose शुगर है। अब हो सकता है जब हम डीएनए और आरएनए पढ़ेंगे तो इन्हीं दोनों में से कोई एक फॉर्म होगी, वो आप वहाँ देखोगे कौन सी होगी, अल्फा होगी या बीटा होगी। बीटा होती है उसके अंदर या अल्फा होती है। तो जो अल्फा फॉर्म है वो नहीं होती। हम देख, तुम देखोगे कि जो आरएनए और डीएनए होंगे उनके अंदर कौन सी फॉर्म होगी, बीटा फॉर्म होगी। कौन सी होगी, बीटा फॉर्म होती है। तो वहाँ पर आप न्यूक्लिक एसिड में पढ़ोगे तो देखोगे कि केवल ये वाली फॉर्म पाई जाती है डीएनए और आरएनए में, है ना। लेकिन डीएनए में तो deoxy ribose पाई जाती है। ये कौन सी है, ribose शर्करा है। ribose शर्करा किसमें पाई जाती है, आरएनए में। कौन सी पाई जाएगी, बीटा डी। ठीक है, ये अभी मैंने बता दिया आपको। जब आप न्यूक्लिक एसिड पढ़ोगे तो वहाँ डिटेल में पढ़ोगे इनको। तो ये थी आपकी ribose शर्करा, नोट कीजिए जल्दी से। लास्ट बची हुई है deoxy ribose, उसे भी देख लेते हैं। लास्ट बची हुई है कौन सी, deoxy ribose शर्करा। अभी हमने पढ़ी थी ribose शर्करा, अब यह deoxy ribose. क्या ये अलग होती है? नहीं भाई, ये वही होती है जो अभी हमने आरएनए में जो बनाई थी ribose शर्करा, वही होती है। लेकिन कैसी होती है, डीऑक्सी। डीऑक्सी मतलब उसका एक हाइड्रोक्सिल समूह हाइड्रोजन से प्रतिस्थापित हो जाता है। क्या हो जाता है, एक हाइड्रोक्सिल समूह हाइड्रोजन से प्रतिस्थापित हो जाता है। तो हम लिख सकते हैं कि ये deoxy ribose शर्करा किसमें पाई जाती है, न्यूक्लिक एसिड। न्यूक्लिक एसिड कौन सा, डीएनए। तो न्यूक्लिक एसिड का जो एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है ना, न्यूक्लिक एसिड के डीएनए में कौन सी शर्करा पाई जाती है, deoxy ribose शर्करा पाई जाती है। बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, डीएनए है। इंपॉर्टेंट क्यों है, जैसे आरएनए इंपॉर्टेंट है वैसे डीएनए इंपॉर्टेंट है। आपकी बॉडी में क्या है, डीएनए है, डीएनए है, तभी तो आपके अंदर जो करेक्टर्स हैं, जो कुछ भी है, सब कुछ डीएनए की बदौलत ही है। और डीएनए में कौन होती है, deoxy ribose शर्करा। तो इंपॉर्टेंट तो हुई ना ये, ठीक है। इसके नाम में भी आ रहा है ribose शर्करा, लेकिन कैसी होती है, डीऑक्सी होती है, यानी ये भी ribose शर्करा है लेकिन डीऑक्सी है। तो इसे हम क्या कहते हैं, इसे डीऑक्सी शर्करा भी कहते हैं। इसे क्या कहते हैं, इसे डीऑक्सी शर्करा भी कहते हैं, क्योंकि क्योंकि यह ribose शर्करा में एक OH समूह के हाइड्रोजन से प्रतिस्थापन द्वारा प्राप्त होती है। प्रतिस्थापन द्वारा प्राप्त होती है। किससे प्राप्त होती है? एक हाइड्रोक्सिल ग्रुप को अगर हम किससे प्रतिस्थापित कर दें, हाइड्रोजन से प्रतिस्थापित कर दें, तो ये क्या बन जाती है? डीऑक्सीराइबोज बन जाती है, है ना, है ना। तो हम देखते हैं ये कैसी शर्करा होगी। ठीक है, हमने क्या बोला, एक OH को हाइड्रोजन से प्रतिस्थापित करना है, तो कौन सा वाला? ये वाला जो कार्बन होता है ये तो कौन सा होता है, ये तो हम जानते हैं भाई हेमी एसिटल कार्बन है। यही तो पहले एल्डिहाइडिक ग्रुप था, फिर उस पर किस क्या बन गया, C H O H group बन गया, है ना। तो ये कौन सा हेमी एसिटल कार्बन। तो यहाँ पर तो हम OH को प्रतिस्थापित नहीं कर सकते, क्योंकि यही तो जो कार्बन है जिसकी वजह से ये शर्करा किससे जुड़ेगी, क्षार से जुड़ेगी, है ना। पढ़े होंगे ना डीएनए और आरएनए में प्यूरिन्स और पिरिमिडिन क्षार होते हैं। तो ये वाला जो OH है, ये हेमी एसिटल कार्बन वाला जो OH ग्रुप है, यही जुड़ता है क्षारों से, तो इसका मतलब इसको तो प्रतिस्थापित नहीं कर सकते। ठीक है, इसकी बात करें, ये कौन सा है, वन, ये टू नंबर, ये थ्री और ये फोर। थ्री वाले को भी प्रतिस्थापित नहीं कर सकते, क्योंकि अगर आपने पढ़ा हो डीएनए में क्या होता है, एक फॉस्फेट ग्रुप भी होता है, है ना। डीएनए में एक फॉस्फेट ग्रुप भी होता है, और वो फॉस्फेट ग्रुप किससे जुड़ता है, कार्बन नंबर तीन के हाइड्रोक्सिल ग्रुप से, इससे जुड़ेगा। इसका मतलब इसको भी प्रतिस्थापित नहीं कर सकते। ऐसे ही इसको भी प्रतिस्थापित नहीं कर सकते, क्योंकि ये भी क्या बनाता है, फॉस्फेट से जुड़ा हुआ होता है, तो इनको तो प्रतिस्थापित नहीं कर सकते। बचा हुआ कौन है भाई, हमारा कार्बन नंबर दो। बचा हुआ कौन है, कार्बन नंबर दो। इस पर जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है ये किसी भी रिएक्शन में पार्टिसिपेट नहीं कर रहा है, ना तो ये बेस से जुड़ रहा है, ना फॉस्फेट समूह से जुड़ रहा है, ना ही किसी और के साथ ग्लाइकोसाइडिक बंधन बना रहा है, है ना। तो इसका मतलब ये मुक्त है। तो हम deoxy ribose में क्या करते हैं, ये OH हटा देते हैं, इसका प्रतिस्थापन कर देते हैं किससे, H से। तो अब ये क्या बन गई, ये बन गई बीटा डी, कैसा है, डी था, बीटा डी deoxy ribose शर्करा। ठीक है, तो इस तरह से जो कार्बन नंबर दो पर जो हाइड्रोक्सिल समूह होता है उसका प्रतिस्थापन कर देते हैं हम हाइड्रोजन से, यानी हाइड्रोजन से प्रतिस्थापन द्वारा प्रतिस्थापन होता है कौन से कार्बन पर होता है, कार्बन नंबर दो पर। ठीक है, या फिर ऐसे लिखूं, यह प्रतिस्थापन कार्बन नंबर दो पर होता है। केवल C2 carbon पर OH हट जाता है और H आ जाता है, क्योंकि OH हट गया इसीलिए इसको क्या बोलते हैं, deoxy ribose शर्करा। तो ये थे हमारा deoxy ribose sugar, और इस तरह से आपका ये चैप्टर हुआ खत्म। इनको हम पढ़ेंगे डिटेल में जब आप पांचवी यूनिट पढ़ोगे तब, ठीक है।
तो आपका ये यूनिट तो हुई समाप्त। आप सभी को हैप्पी न्यू ईयर। आराम से पढ़िए, घर पे मज़े करिए और न्यू ईयर मनाइए। Thank you. ये यूनिट ख़त्म। Thank you.